भक्त वच्चल बापू जी ने दुखद प्रारब्द हर लिया सादवी सजनी बेहन जो पिछले 36 वर्षों से संतिश्रिया साराम जी महिला हुथान अश्रम में सेवा साधना परायन जीवन का सोभग्य प्राप्त करते हुए अपना अध्यात्मी को ठान कर रही है और जिने पूझे बापू जी की पूझनिया मातुश्री मा महंगीबा जी की नीजी सेवा का सोभग्य वी मिला है अपने जीवन में एक घटित प्रसंग बताते हुए कहती है बच्पन से ही मैं पैरों के दर्द वो पेट की तकलीफों से बहुत परिशान थी जिस दिन दवाई ना लेती उस दिन चलना मुश्किल हो जाता था एक बार मैं पूजे वापूजी के धर्शन करने आश्रम गई तो पूजे श्री ने मुझे प्रसाद दिया प्रसाद खाने के बाद कुछ ही देर में सालों पुराना पैरों का दर्द चला गया पूजे वापूजी की क्रेपा का ऐसा समर्थे देख मैं दंग रह गई बाद में मैंने पूजे वापूजी से मंतर दिक्षा ले ली और मुझे महिल आश्रम में रहने का सो भाग्ये भी मिला यहां मुझे बड़ी शांती मिली एवं मनोबल और अध्यात्मिक बल में व्रद्धी होने लगी पर मेरा तीवर प्रारब्ध होगा इसलिए यहां भी रोगों ने पीछा नहीं छोड़ा बहुत इलाज कराने पर भी लाब ना हुआ बलकि तकलीफ बढ़ती ही गई आंतों में छाले पड़ गए पानी की एक बूंद भी पेट में नहीं टिकती थी मेरा वजन मात्र 27 किलो रह गया वैदों वड़क्टरों ने भी जवाब दे दिया मैंने पूज्य बापूजी के श्री चर्णों में समस्या निवेदित की तो गुरुदेव ने मुझे हिम्मत दी और क्रपा सवरूप स्वास्थे मंत्र ततारुद्राक्ष की माला दी पूज्य श्री के अशिरवाद इवं प्रसाद से मेरे चित को बहुत ही शान्ती मिली रात को सपने में बापूजी के दर्शन हुए भक्त वच्छल पूज्य बापूजी बोले बेटी तेरा जो दुखत प्रारब्द था उसको मैंने हर लिया है अब तु निश्चित रह दूसरे दिन से ही मेरा स्वास्थे ठीक होने लगा सारी तकलीफें ठीक हो गई कहां तो एक एक दिन जीना भी मुश्किल हो रहा था और आज मुझे आश्रम में रहते हुए चत्ती साल हो गए है मैं एकदम स्वास्थ हूँ हरियो मैं एकदम स्वास्थ